lifestyle और जंक फ़ूड कल्चर ने लोगों की सेहत को काफ़ी नुकसान पहुँचाया है। इन्हीं में से एक है cholesterol की समस्या। इन दिनों हर तीसरा चौथा आदमी बैड cholesterol की समस्या से जूझ रहा है। इसे कंट्रोल करने के लिए डॉक्टर lifestyle मॉडिफिकेशन और खान पान में सुधार की हिदायत देते हैं। खास तौर पर जंक फ़ूड से परहेज बहुत ही ज़रूरी है। नॉर्मल इंसान में cholesterol की मात्रा 200 मिलीग्राम से कम रहना बेहतर माना जाता है, जबकि इससे अधिक होने पर कई गंभीर बीमारियों के होने की आशंका रहती है। अगर आप भी बढ़ते cholesterol को कंट्रोल करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कर पा रहे हैं तो अपनी डाइट में अरबी के पत्तों को शामिल करें। जानकारी के मुताबिक एक शोध में दावा किया गया है कि अरबी के पत्ते के सेवन से बढ़ते cholesterol को कंट्रोल किया जा सकता है। अरबी के पत्तों में भरपूर मात्रा में antioxidant, vitamin C, low carb, low calorie, high fibre आदि होती हैं, जिस वजह से यह हार्ट को हेल्दी रखता है। इसके साथ ही यह immunity को बूस्ट रखता है और वज़न कम करता है। स्किन के लिए भी यह अच्छा है। इसे खाते समय इस बात का ध्यान रखना ज़रूरी है कि ये पूरी तरह से पका हुआ हो। दरअसल इसमें हाई ऑक्सालेट कंटेंट होता है, जो किडनी स्टोन की समस्या को ट्रिगर कर सकता है। हालाँकि कई हरी पत्तेदार साग सब्जियों में ऑक्सालेट कंटेंट होता है, लेकिन उनमें इसकी मात्रा बहुत ही कम होती है। बता दें कि अरबी के नए पत्ते की तुलना में पुराने पत्ते सेहत के लिए अधिक सेफ होते हैं। जब भी अरबी के पत्ते को खाने के लिए प्रयोग करें तो उन्हें कम से कम आधा घंटा उबालना ज़रूरी है। और अगर आप इसे बेक कर रहे हैं तो कम से कम एक घंटा बेक ज़रूर करें। इसके अलावा बनाने के लिए नए पत्तों की बजाय पुराने पत्तों का ही प्रयोग करें। अरबी के पत्ते को धोकर, सुखाकर और पीसकर पाउडर बना लें और रोज़ाना सुबह या शाम में दूध या पानी में मिलाकर पिएँ। इससे cholesterol को आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। News Wing की ब्यूरो रिपोर्ट।